तो आपको निलकंट महादेव सालमगड और कमलेश्वर महादेव के दर्सन जरूर करने चाहिए तो आईए हम दर्सन करते हैं सालमगड के निलकंट महादेव के हरी भरी पहाणियों के 20 सीनियों से उतर कर निलकंट महादेव के मंदिर पर पहुचा जाता है सालमगड से एक किलोमेटर की दूरी पर ये मंदिर इस्तित है बारिश के मौसम में आपको कुछ ऐसे नजा रहे यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे एक प्रकर्तिक जलधारा शिवलिंग पर 12 महिने जला भी शेक करती है ये गुप्त जलधारा कहां से उद्गम हो रही है आज तक इसका पता किसी को नहीं चल पाया है सालम गड़ के नजदीक गोत्वेश्वर रोड पर एक कमलेश्वर महादेव का इस्तान है जो पाहणी नदी पर एक चट्टानी गुफा में इस्तित है यह गुफा करीब 15 से 20 फिट गहरी है जिसमें बहते नदी के जल में से गुजरना पड़ता है इस गुफा में आप भुले बाबा के प्राकर्तिक शिविलिंगों के दर्सन का लाब ले सकते है झाल कर दो करना है इस नदी पर कई छोटे बड़े जहलने इस्ति थे जहां आप इनका पुरा लुफ्ट उटा सकते हैं कि आप अल्टी जहां आप बड़े जहां आप सकते हैं